Ramesh sir में स्वागत है। दैनिक सायंकाल रोजगार समाचार। UPPCS OPTIONAL हटना तय, मुख्यमंत्री हस्ताक्षर। यूपीपीसीएस भाग दो, UPPCL भाग दो परिणाम जारी। जहां UPPCL का कार्य कार्यवाह कार्यकारी सहायक का परिणाम जारी हो गया है। और VDO 2018 re exam update, BEd versus DElEd supreme court order कब, यूपी टेट नोटिफिकेशन और आईबी में 1675 पदों पर निकली भर्तियां। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग इसी अंक में जानेंगे, डिटेल से जानेंगे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। इस, इस एक वीडियो में हम पूरे दिन की सारी खबरें लेके आते हैं ताकि आप लोगों को एक ही वीडियो में सारी सूचनाएं मिल सकें। आइए वीडियो शुरू करते हैं, मगर अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इससे हमें मोटिवेशन भी मिलता है। चलिए शुरू करते हैं। UPPCS OPTIONAL हटना तय है। जी हाँ, वैकल्पिक विषय हटाने को लेकर के यूपीपीएससी, यूपी, यूपीएससी के तर्ज पे छात्रों ने बहुत प्रयास किया है और इस बार लगता है इस बार उनकी जो मेहनत है वो रंग भी लाएगी और वैकल्पिक विषय हटने के की सूचना एकदम प्रमाणिक है। प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री जी के हस्ताक्षर भी हो गए हैं। आगामी मंगलवार या बुधवार को होने वाली कैबिनेट मीटिंग में इसकी स्वीकृति भी मिल जाएगी और इसके स्थान पर दो पेपर, ऑप्शनल के स्थान पर मेंस में दो पेपर रखे गए हैं। उन दो पेपरों के नाम हैं, एक है उत्तर प्रदेश एक करके, दूसरा होगा उत्तर प्रदेश दो। उत्तर प्रदेश के ही नाम से दो पेपर होंगे, एक उत्तर प्रदेश एक, एक होगा वो यानी वन और उत्तर प्रदेश टू, ये दो पेपर होंगे। बाकी पूरा डिटेल जो है वो हम जब आप लोगों का हमारा हम लोगों का जो विज्ञापन पंद्रह फरवरी तक जारी होने वाला है, जारी हो जाएगा तो जितनी भी बाकी जो डिटेल है वो उसमें मिल जाएगी। फिलहाल बुध, मंगल या बुधवार को इस पर ऑथेंटिक रूप से कैबिनेट में मीटिंग बैठक होने के पश्चात उस प्रस्ताव पर पूर्ण सहमति हो जाएगी। तो आप लोग समझ लीजिए कि यूपी यूपीपीएससी में ऑप्शनल जो हटना वो निश्चित रूप से तय हो गया है, निश्चित रूप से हटेगा। समता, समानता के आधार पर छात्रों के संग न्याय हो, इसको लेकर के आयोग भी सतर्क है और चिंतन कर रहा है। प्रयास यही रहेगा कि जल्दी से जल्दी गुड न्यूज़ आपको मिले। अगली महत्वपूर्ण सूचना है UPPCL को लेकर। UPPCL भाग दो का परिणाम जारी हो गया है। जी हाँ, UPPCL भाग दो का परिणाम जारी हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं आप, विद्युत सेवा Uttar Pradesh corporation limited, Uttar Uttar Pradesh power corporation limited या उनके सहा उसके सहायक वितरण निगमों Uttar Pradesh power transmission corporation limited हेतु कार्यकारी सहायक, ये कार्यकारी सहायक का परिणाम अभी भी जारी हुआ है कि रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन संख्या नौ वी एस ए दो हज़ार बाईस ई ए ई ए प्रकाशित किया गया था। कार्यकारी सहायक का विज्ञापन प्रकाशित किया गया। तदुपरांत उसके इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस और अट्ठाईस, उनतीस और तीस नवंबर दो हज़ार बाईस को इसकी जो परीक्षा थी सी बी टी वो संपन्न कराई गई थी। रिस्पांस की के विरुद्ध अभ्यर्थियों से प्राप्त आपत्तियां के विषय में विशेषज्ञों से जांच एवं सभी पालियों के प्रश्न पत्रों में अंकों के नॉर्मलाइजेशन के पश्चात ऑनलाइन परीक्षा के द्वितीय भाग से प्राप्त अंकों की श्रेष्ठता के आधार पर दक्षता यानी स्किल टेस्ट हेतु शॉर्टलिस्टेड अभ्यर्थियों को उनकी सूची अनुक्रमांक 36 बढ़ते हुए क्रम में निम्नवत है। ये बढ़ते हुए क्रम में ये पूरा उन लोगों के जो शॉर्टलिस्टेड लिस्टेड हुए हैं उनका ही रोल नंबर है। आप लोग इसको मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर पूरा नोटिफिकेशन डाल दिया है। target with ramesh sir इस इस टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन करें, उसमें पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है वीडियो को लेकर के। वीडियो री एग्जाम को लेकर के बहुत सारी वह बहुत मार्केट में बहुत बहुत सारी खबरें आ रही हैं, मगर वो भ्रामक हैं। अभी यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं है। आशंका जताई जा रही है कि मई जून में मई जून में आप लोगों की ये परीक्षा वीडियो री एग्जाम 2018 होने वाली हो सकती है, क्योंकि अगले साल चुनाव है, दिसंबर से पहले ये परीक्षा हो ही जाएगी। तो मई अप्रैल मई जून में आप लोगों की ये परीक्षा संभावित है, निश्चित नहीं है। तो कुछ लोग बोल रहे हैं मार्च में हो जाएगी, फरवरी में हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। मार्च जून में संभावित है, मई जून में संभावित है, मगर वहाँ पे भी क्लियर नहीं है। जैसे क्लियर तभी होगा जब आप लोगों की ऑथेंटिक ऑफिशियल नोटिस जारी हो जाएगी। तो अभी कोई इसके लेकर कोई ऑथेंटिक और ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं है, इसलिए कोई चीज़ स्पष्ट नहीं हो पा रही है कि वीडियो का री एग्ज़ाम कब होगा। फिलहाल आशंका जताई जा रही है, वो मैंने बता दिया है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है बीएड वर्सेस डीएलएड को लेकर के, बीएड वर्सेस डीएलएड को लेकर के और यूपी टेट नोटिफिकेशन को लेकर के। बीएड वर्सेस डीएलएड की पूरी कार्रवाई, पूरी सुनवाई कंप्लीट हो गई है, सबमिशन भी हो गया है। अब सुप्रीम कोर्ट को 90 दिन के अंदर इसका फैसला देना है। आशंका जताई जा रही है कि 20 से 22 फरवरी तक इसका रिजल्ट, इसका सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ जाएगा। मतलब फरवरी में आपको कुछ गुड न्यूज़ देखने को मिल सकती है और ये परिणाम, ये जो ऑर्डर होगा ये नज़ीर होगा पूरे देश के लिए और इसी के आधार पर सारे आगे के स्टेट इसको फॉलो करेंगे इस ऑर्डर को। और बीएड वर्सेस डीएलएड की जो बीएड की जो जो भविष्य है वो भी इसी ऑर्डर से तय हो जाएगा, डीएलएड का भी भविष्य इसी ऑर्डर से तय हो जाएगा बीएड वर्सेस डीएलएड का। तो आप लोग धैर्य बना के रखें, जल्दी ही कोई जल्दी ही ऑर्डर आए और आप लोगों की ये जो चीज़ें हैं ये क्लियर हो जाएं। इसी को लेकर के बहुत सारे नोटिफिकेशन भी लटके हुए हैं, जैसे यूपी टेट को लेकर के यूपी टेट का नोटिफिकेशन भी लटका हुआ है। जब तक ये ये ऑर्डर नहीं सुप्रीम कोर्ट का आ जाएगा तब तक यूपी टेट नोटिफिकेशन 2023 का नोटिफिकेशन नहीं आने वाला है। जब ये आ जाएगा तभी यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी होगा। एक और समस्या है, हो सकता है पीएनपी के जगह पर नए आयोग से यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी हो, क्योंकि नए आयोग के गठन की भी प्रक्रिया तेज़ हो गई है। तो बीएड वर्सेस डीएलएड की अभी तक फिलहाल यही सूचना है। यूपी टेट और यूपी टेट को ले और इसी DElEd versus BEd versus DElEd को लेकर के जो के वी एस का एग्ज़ाम है उसमें उसको भी पोस्ट पोस्टपोन करने के लिए नोटिस नोटिस लिखा गया है, मेल किया गया है। फ़िलहाल अभी उधर से कुछ के वी एस की तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आई है। जैसे कोई नोटिस आती है या कोई इन्फॉर्मेशन आती है आपकी आपको इस चैनल के माध्यम से तुरंत ही सूचित कर दिया जाएगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना, आईबी 1675 पदों पर भर्ती विज्ञापन जारी है। जी हाँ, आईबी ने 1675 पदों पर भर्ती विज्ञापन जारी कर दिया है। ये उसका विज्ञापन है, आप लोग देख सकते हैं। ये पूरा ऑल ओवर इंडिया में ये भर्ती निकाली जाती है आईबी की। हमेशा नहीं, दो तीन चार सालों पे ये भर्ती आती है, बार बार जल्दी जल्दी भर्ती भी नहीं आती। ये MTS assistant executive multitasking staff general examination 2022 का ये नोटिस है। Online application are invited for Indian national for direct recruitment to the post of security assistant executive multitasking staff general MTS general in the following sub subsidiary intelligence bureau ministry of home affairs. ये लगभग इसमें ये पंद्रह सौ इसके जो पद हैं वो सोलह पद हैं सोलह सौ पचहत्तर। जी हाँ, इसके जो पद हैं वो सोलह सौ पचहत्तर टोटल पद हैं। पूरे इंडिया में ये भर्ती है। सबको पूरा ये पूरा डिटेल दिया गया है ईटानगर। इसका मैंने नोटिफिकेशन अपने टेलीग्राम चैनल चैनल पर डाल दिया है, आप लोग पूरा नोटिफिकेशन वहाँ देख सकते हैं। इसकी जो स्केल पे स्केल है वो जो मल्टीटास्किंग का है वो लेवल वन का है। इसकी जो बेसिक पे होगा वो अठारह हज़ार पाँच अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ होगा। लगभग टोटल भत्ते और अन्य सुविधाओं को मिलाकर लगभग ये जो ग्रुप डी का है पेमेंट वो लगभग तीस हज़ार बनेगी। और जो लेवल थ्री का ये जो सिक्योरिटी असिस्टेंट है ये लेवल थ्री का पद है। इसकी जो बेसिक पे है इक्कीस हज़ार सात सौ लेकर उनहत्तर हज़ार सौ सौ है, उनहत्तर हज़ार सौ है। तो ये लगभग सारे वेतन भत्ते मिला करके टी डी ए मिला करके लगभग पैंतीस हज़ार इसका पेमेंट बनेगा। ये टेन लेवल की टेन स्टैंडर्ड की जॉब है और पूरे भारत में इसके लिए एप्लीकेशन मांगे गए हैं स्टेट वाइज, जहाँ जहाँ जो चीज़ है उसका डिटेल पूरा नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। Notification target with Ramesh sir के टेलीग्राम चैनल पर पड़ा हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो ये रही महत्वपूर्ण सूचनाएं, ये रहा पूरा वीडियो। वीडियो अगर वीडियो पे नए हो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।